Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे Pakistan के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील Nazia Ilahi Khan जी, जो कि अपने दमदार और बेबाक अंदाज के लिए जानी जाती हैं। और ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और हमारे विदेश मंत्री एस Jaishankar साहब को जो Pakistan दौरा रहा उस पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
नाज़िया जी, एससीओ के ऊपर आते हैं और आपने जैसे बोला खालिस्तान और ये चीजें, इसमें एससीओ में भी ये चीजें डिस्कस हुई हैं। खालिस्तान डिस्कस नहीं हुआ लेकिन ये चीजें डिस्कस हुई हैं। इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर ने बोला है कि जब तक टेररिज्म, जब तक इसके अलावा जो यहाँ पे आपस में एक दूसरे की हम बाउंड्रीज की रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, एक दूसरे में जो यहाँ पे एक्सट्रीमिज्म है उसे कम नहीं करेंगे, जब तक सेपरेशन मतलब ये जो मूवमेंट्स हैं इसको खत्म नहीं किया जाएगा या इन्हें जो सपोर्ट करने वाले लोग हैं वो नहीं खत्म होंगे, ट्रेड नहीं हो सकती। ये ओपनली इन्होंने बात की है। तो क्या समझती हैं आप एससीओ में जो डॉक्टर एस Jaishankar ने स्टेटमेंट दी है बिल्कुल खुल्लम खुल्ला कि टेररिज्म खत्म नहीं होगा, इसके अलावा एक्सट्रीमिज्म खत्म नहीं होगा, ये सेपरेशन मूवमेंट ये वो जो भी चीजें हैं ये खत्म नहीं होंगी, ट्रेड पॉसिबल नहीं है।
शोएब, हमारे भारत के James Bond doctor S Jaishankar, ministry of external affair के मंत्री, कैबिनेट मंत्री और आदरणीय प्रधानमंत्री के सबसे नजदीकी, सबसे प्रिय मंत्री, Pakistan में जो गदर उन्होंने मचाया है, पाकिस्तानियों के लिए कहर नाजिल हो गया है।
नहीं नाज़िया जी एक मिनट, मैं यहाँ पे अब वो उसका आप इस क्वेश्चन का आंसर बेशक लास्ट में करिएगा, लेकिन आपको ये आपको ये आंसर करना पड़ेगा कि देखिए वही एस Jaishankar शुक्रिया भी अदा करके गए हैं Pakistan की मेहमान नवाजी का, तो ये भी आपको देखना पड़ेगा।
बातों को अब ये, ये, ये तो हमारी सभ्यता है, यही तो भारत की सभ्यता है, यही तो भारत का सिविलाइजेशन है, यही तो श्रीमद् भगवत गीता के श्लोक पढ़ने वालों का करिश्मा है, यही तो है।
<laughs> ठीक है।
अब आती है बात कि डॉक्टर एस Jaishankar ने Pakistan में घुस करके कहा था ना, घुस के मारेंगे, तो Pakistan में एंटर करके उन्होंने Pakistan के वजीर आजम को आईना दिखाया और साफ लफ्जों में कहा, आतंकवाद, अलगाववाद, कट्टरवाद नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। 15 अक्टूबर की, की एससीओ की मीटिंग में आपके Pakistan के इस्लामाबाद में बेशक बहुत बड़े-बड़े पॉलिटिशियन आए हुए थे, चाइना से, रशिया से, बहुत बड़े-बड़े डिप्लोमेट आए हुए थे, लेकिन इस पूरी दुनिया के कान और इस पूरी दुनिया की आंखें जो अटकी हुई थी और पूरे दुनिया के मीडिया के कैमरा के लेंस अगर अटके थे तो डॉक्टर एस Jaishankar के स्टेटमेंट पर ही अटके हुए थे। क्या ये बात मैं गलत बोल रही हूँ शोएब?
नहीं, इसमें कोई शक नहीं। और खास तौर पे हम जो पाकिस्तानी आपस में बैठ के डिस्कशन कर रहे थे ऑफ the camera, मतलब मैं अपने दोस्तों के साथ, अपने कुलीग्स, अपने सीनियर्स के साथ, तो यही बात कर रहे थे कि दबंग एंट्री थी, मतलब उतरे हैं, ग्लासेस ऐसे चेंज किए, ऐसे जैसे कोई मूवी की रिकॉर्डिंग चल रही है, कुछ ऐसा सीन था। फिर सुबह मैंने देखा अपने कॉन्सुलेट में, अपने जो वहाँ एम्बेसी है Pakistan में इंडिया, वहां पे वॉक कर रहे हैं, मतलब फुल उन्होंने सोच के I think आए थे कि ऐसा ऐसे प्रोटोकॉल होगा ये।
Complete, let me complete. पंद्रह नहीं, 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 ये करिश्मेटिक जो एंट्री है ना, हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री की कहीं पर भी एंट्री देखिए करिश्मेटिक होती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब हमारे, आप हमारे भारतीय जनता पार्टी के गृह मंत्री अमित शाह जी की एंट्री देखिए करिश्मेटिक होती है। एक ऑरा होता है, एक, एक गदर होता है, लगता है कि कोई नेता आया है भाई, कोई, कोई मिनिस्टर आया है। पंद्रह अक्टूबर की एससीओ की समिट की मीटिंग में Pakistan को यह समझ में आ गया कि डॉक्टर एस Jaishankar जो बोलेंगे खुलकर बोलेंगे और करिश्मेटिक बोलेंगे और पूरी दुनिया को ब्रेकिंग न्यूज दे देंगे वो। हालांकि सोलह अक्टूबर की जब एससीओ की समिट की मीटिंग में डॉक्टर एस Jaishankar ने अपना लाइव स्टेटमेंट शाम के चार बजे दिया, तो उसको पहले आप लोगों ने म्यूट कर किया, आपकी, आपकी मीडिया वालों ने म्यूट किया और फिर बाद में उसको ब्लैकआउट भी कर दिया। तो वो कहते हैं ना, नेचर और सिग्नेचर कभी चेंज नहीं होता है, तो Pakistan का भी नेचर और सिग्नेचर चेंज नहीं हुआ। तकरीबन दस साल के बाद कोई भारत का, सुषमा स्वराज जी के बाद भारत का कोई वजीर खारजा जो है, एक्सटर्नल मिनिस्टर जो है, वो Pakistan पहुंचा था। तो जाहिर सी बात है कि सुबह सुबह अगर उस, उस वक्त का, उस लम्हे का फायदा उठाया जाए तो वो इंडियन हाई कमीशन Pakistan में पहुंचे और आदरणीय प्रधान मॉर्निंग वॉक करते हुए पहुंचे और आदरणीय प्रधानमंत्री के आज्ञा का पालन उन्होंने किया और Pakistan के इंडियन हाई कमीशन में एक पेड़ मां के नाम उन्होंने वहां पर लगाए।
हाँ, ये बड़ा, ये बड़ी अहम चीज है कि मतलब वो एक फिर भी देखें, मेरे जो मैंने थोड़ा एजुकेशन ली है या मुझे पता है कि जो पेड़ लगाना, पौधा लगाना एक पीस की निशानी है पूरी दुनिया में। मतलब let's suppose आप कहीं पे जाते हैं, गुड गेस्चर पीस की निशानी है। तो बेशक ये वो कह के आए थे पहले कि भाई मैं ट्रेड पे बात नहीं करूंगा, कोई बायलैटरल रिलेशन के ऊपर बात नहीं करूंगा, लेकिन कहीं ना कहीं मैंने नोट किया कि बड़े पोलाइट रहे हैं। कहीं ना कहीं मैंने नोट किया वो कुछ गुड गेस्चर दे के गए हैं कि यार आप फिर भी सीख जाओ, अगर कुछ आपकी तरफ से बेहतरी होगी इन चीजों, ये जो तीन चीजें बोली हैं इनके ऊपर काम आप खत्म करोगे तो शायद हम रिलेशन बेहतर करेंगे। जो मेरी ऑब्जर्वेशन है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, कमेंट में आप लोग बता सकते हैं। ना, नादिया जी, आप मेरी इस बात से एग्री करती हैं?
मुझे इस पे और भी बहुत सारी आपको डिटेल्स देनी है कि भारत क्या, भारत की राय क्या है डॉक्टर एस Jaishankar के विजिट पर।
तो आपने अभी फिर से कहा कि पीस का एक वो जेस्चर दे करके गए हैं। फिर से मैं कहूंगी कि श्रीमद् भगवत गीता पढ़ने वाले जो लोग होते हैं ना, उनके अंदर सभ्यता बहुत होती है, एक्सट्रीम होती है। और आज दो साल से मैं शोएब आपके साथ बैठ रही हूँ, मैंने हमेशा भारत से बैठे बैठे मैंने Pakistan की बेटियों को एम्पावर करने की कोशिश की है, मैंने भारत से बैठे बैठे Pakistan की महिलाओं को शिक्षित करने की कोशिश की है, बच्चियों को शिक्षित करने की कोशिश की है, उस उनके अंदर जोश भरने की कोशिश की है कि तुम किसी से कम नहीं हो।
हाँ बिल्कुल।
अब रही बात, फिर से आते हैं टॉपिक पर, काले चश्मे का।
और, और मैं यहाँ पे रोकना चाहूंगा आपको, यकीन माने मैं आपको कुछ वीडियोस भेजूंगा, कुछ लिंक भेजूंगा कि बिल्कुल जैसे आप बात करती हैं Pakistan में ऐसी लड़कियां, मेरे साथ ऐसा खुद एक्सपीरियंस हुआ है कि ऐसी लड़कियां मैंने खुद देखी हैं, मैंने खुद बात की है कि वो ओपनली रोड पे खड़े हो गए ये कहती हैं कि हाँ भाई हम हम अपना हक खुद लेंगे, हम अपने राइट्स के लिए बात करेंगे, आप मर्द कौन होते, मतलब जो। और कुछ लोग नीचे कमेंट ये कर रहे थे कि Pakistan में भी नाज़िया इलाही खान आ चुकी है, मतलब कुछ लोग, मैं आपको लिंक भेजूंगा, आप देखिएगा, आपको अगर टाइम मिला तो जरूर देखिएगा।
जरूर। अब रही बात कि काले चश्मे पे बहुत बात हो रही है, ऑब्वियसली बाप गया था भाई, और हम मैंने तो ट्वीट भी किया तेरा बाप आया है, मैंने तो ट्वीट भी किया था उस गाने के साथ। काले चश्मे का डर, डॉक्टर एस Jaishankar के काले चश्मे का डर Pakistan को, Jaishankar जी की तेज तर्रार बातों से कांप गया Pakistan, सुबह के मॉर्निंग वॉक से चौंक उठा Pakistan. जो तहलका मचाया डॉक्टर एस Jaishankar ने Pakistan में, अब उनकी वापसी के बाद Pakistan कलपता हुआ नजर आ रहा है, कलपता हुआ। कोई ये कह रहा है कि मोदी को ही आ जाना चाहिए था, कोई ये कह रहा है कि सिर्फ डायलॉग से नहीं चलता है, ट्रेड और ट्रीटी पर भी बात करना चाहिए था, कोई ये कह रहा है कि इन्होंने तो जम्मू एंड कश्मीर पर बात ही नहीं किया। करेंगे क्यों?
हाँ बिल्कुल।
हमारा अखंड भारत का हिस्सा है। डॉक्टर एस Jaishankar बहुत ही एनर्जेटिक, बहुत ही पावरफुल और बहुत ही ब्लंट स्पीकर है, बहुत ब्लंट स्पीकर है। डॉक्टर एस Jaishankar ने एससीओ समिट की मीटिंग में ही सी पैक पर अपना अपना विरोध जाहिर भी कर दिया और कह दिया कि पीओके जो है वो भारत का अटूट अंग है और सी पैक का काम जो आप चाइना के लिए कर रहे हैं वो नहीं होना चाहिए।
उसके ऊपर
अब डॉक्टर एस Jaishankar को देख करके कहीं ना कहीं बलोच भी बड़ा हिम्मत पैदा कर लिया, क्योंकि काफी दिनों से उनके प्रदर्शन चल रहे थे और बलोच की सरजमीन पर चाइना के लिए Pakistan के वजीर आजम ने जो एयरपोर्ट बनाया था, उस एयरपोर्ट का उद्घाटन चाइना के बड़े बड़े मंत्री और आपके वजीर आजम जाकर के इनॉग्रेशन करने वाले थे, पर वो भी नहीं हो पाया क्योंकि बलोच के जो लड़ाकू हैं, जो बलोच के सिटीजन हैं, जो बलोच के लोग हैं, वो खड़े हो गए और कहें कि आकर दिखाओ फिर मजा चखाएंगे।
वो नहीं।
हालात यहां तक पहुंच गए कि चाइना के उस उस पॉलिटिशियन को लेकर के आपके वजीर आजम को वर्चुअली वीडियो पर इनॉग्रेशन करना पड़ा भाई, इनॉग्रेशन करना पड़ा।
हम्म।
अब रही बात कि डेफिनेटली डॉक्टर एस Jaishankar ने ट्वीट के माध्यम से बताया कि उन्हें Pakistan में दो दिन का दौरा बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। ये तो जेस्चर होता है, ये तो गुड जेस्चर होता है ना। और मैं फिर से आपको बताती चलूं शोएब कि भारत की सभ्यता में इंसानियत सर्वोप्रिय है और सर्वप्रथम है। और मैंने आपसे जब डॉक्टर एस Jaishankar पहुंचे थे तब मेरी और आप आपकी जब डिस्कशन हुई थी तो मैंने आपसे क्या कहा था कि हिंदू अन्न की पूजा करते हैं, इन हिंदू जल की पूजा करते हैं, हिंदू पेड़ की पूजा करते हैं, हिंदू आकाश की पूजा करते हैं, हिंदू पर्वत की पूजा करते हैं, हिंदू सूर्य की पूजा करते हैं, हिंदू चंद्रमा की पूजा करते हैं।
जी।
तो डॉक्टर एस Jaishankar कट्टर हिंदू हैं। चंद्रमा Pakistan में भी दिखेगा तो वो पूजा करेंगे, सूर्य Pakistan में भी दिखेगा तो वो पूजा करेंगे, अन्न Pakistan का होगा तो उन्होंने दो दिन खाया वहां का, और जब खाया है तो शुक्रिया अदा कैसे ना करते, आफ्टर ऑल कट्टर हिंदू जो ठहरे।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और सोहेब चौधरी और नाज़िया इलाही खान जी का पूरा डिस्कशन और ये डिबेट आपको काफी पसंद आएगी, खासकर Nazia khan जी का जबरदस्त रिएक्शन। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट नॉलेजेबल और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।